Hello friends, welcome to my channel Dev gk trick. Friends, इस चैनल पर सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कराई जाती है और परीक्षा की दृष्टि से जो भी टॉपिक महत्वपूर्ण होते हैं उनको बोर्ड के माध्यम से लाइव पढ़ाया जाता है। लाइव क्लास की टाइमिंग रात आठ बजे है, तो आप लाइव क्लास भी ले सकते हैं। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक हमें Unacademy पर फॉलो नहीं किया है तो Unacademy पर फॉलो कर सकते हैं। इसके लिए आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लेंगे तो आपको हमारे द्वारा दिए गए कोर्सेज की वीडियो आसानी से प्राप्त हो जाएंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, क्लिक करके फॉलो कर लीजिए। यहाँ पर आपको SSC, SSC CGL, UP TSSC, UP police, UP TET, CTET तथा ALP के जो कि हमारे सामान्य अध्ययन संबंधी सभी हमारे यहाँ पर चैप्टर कंप्लीट किए जा रहे हैं, जैसे जीके, जीएस, हिंदी, पर्यावरण। तो आप यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं और आप मैसेज भी कर सकते हैं अगर आपको किसी प्रकार की समस्या होती है। तो आइए फ्रेंड्स, यहाँ पर डिमांड थी सभी लोगों की कि सामान्य विज्ञान भी लाया जाए, क्योंकि बच्चे कुछ हेल्प से जुड़े हुए हैं और यहाँ पर वीडियो एग्जाम में भी हमारे यहाँ पर क्वेश्चन मिल सकते हैं, क्योंकि जनरल साइंस के दो चार क्वेश्चन मिल रहे हैं। तो आपको यहाँ पर इसको भी कंप्लीट करते चलना है भाई, ठीक है। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, एम के एस प्रणाली में बल का एकक क्या है, अर्थात बल का मात्रा क्या होता है। तो एम के एस पद्धति में हमारा बल का हमारा मात्रा क्या होता है भाई, सही जवाब होगा आपका यहाँ पर न्यूटन, ठीक है। क्या हो जाएगा आपका, न्यूटन होगा, अर्थात बी नंबर होगा न्यूटन। तो यहाँ पर देख लेते हैं इस क्वेश्चन से हमारे क्या क्वेश्चन और मिल सकते हैं। तो एम के एस प्रणाली में जो हमारा लंबाई होता है तो लंबाई का मात्रक मीटर होता है, द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम होता है और समय का मात्रक क्या होता है, सेकंड। तो इस क्वेश्चन से आपको तीन क्वेश्चन हमको मिल सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। क्वेश्चन हमारा अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक सदिश राशि नहीं है। ये कौन सी सदिश राशि नहीं है, आपको इस पॉइंट पर भी फोकस करना है। तो कौन सी नहीं है भाई, इसकी सही जवाब आपका क्या हो जाएगा, तो इसका सही जवाब होगा आपका डी नंबर, अर्थात द्रव्यमान, ठीक है। द्रव्यमान हमारे क्या है, ये एक सदिश राशि नहीं है। देखते हैं इससे जुड़े हुए हमारे क्वेश्चन, काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है हमारे, सभी क्वेश्चन आए हुए हैं। अगर आप ALP की तैयारी करते हैं या आप पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, ग्राम विकास के अधिकारी तैयार कर रहे हैं, तो आपके लिए बहुत ही अच्छे क्वेश्चन हैं। तो यहाँ पर ALP वाले तो बिल्कुल ही समझिए कि रामबाण ही क्वेश्चन है, आपको पूरे क्वेश्चन आपको लगा के जाना है। तो यहाँ पर द्रव्यमान जो हमारा है एक अदिश राशि है। द्रव्यमान में केवल परिमाण होता है, दिशा नहीं होते। वे भौतिक राशियां जिनमें परिमाण होता है, दिशा नहीं होती हैं, अदिश राशियां होती हैं, ठीक है। जैसे द्रव्यमान हो गया, तापमान हो गया, समय हो गया इत्यादि। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन हमारा अगला है, सदिश राशि है, अर्थात इसमें पूछ रहा है कि इनमें से कौन सदिश राशि है। तो सदिश राशि कौन होगी, तो भाई इसका सही जवाब होगा आपका बी नंबर, अर्थात हमारा कोणीय संवेग, ठीक है। बी नंबर आपका सही होगा, कोणीय संवेग हमारा है, ठीक है। सदिश राशियां वे होती हैं जिनमें दिशा एवं परिमाण दोनों होते हैं, अतः कोणीय संवेग हमारा क्या है, एक सदिश राशि है।
नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सी वेक्टर राशि है, कौन सी वेक्टर राशि है? तो भाई इसका सही जवाब होगा आपका कौन सा, बल। ठीक है, बल हमारे क्या है, एक वेक्टर राशि है। अब देखते हैं कि वेक्टर राशि क्या होती है भाई, तो वे भौतिक राशियां जिनमें परिमाण और दिशा दो होते हैं सदिश राशियां कहलाती हैं, जैसे वेग, बल और त्वरण, ये सभी हमारी इसके अंतर्गत आती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी सदिश का परिमाण कभी नहीं हो सकता, तो किसी भी सदिश का परिमाण क्या नहीं हो सकता भाई? तो सही जवाब होगा आपका सी नंबर, अर्थात ऋणात्मक कभी भी हमारा किसी सदिश का परिमाण नहीं हो सकता है। देखते हैं इससे जुड़े हमारे क्या पॉइंट है, तो यहाँ पर किसी सदिश का परिमाण कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकता, क्योंकि सदिश राशि की दिशा ऋणात्मक हो सकती है लेकिन परिमाण ऋणात्मक नहीं हो सकता है। नेक्स्ट देख लेते हैं, दो वेक्टर जिनका मान अलग है, दो वेक्टर जिनका मान अलग है, तो यहाँ पर कौन हो जाएगा? तो भाई सही जवाब होगा आपका सी नंबर, अर्थात उनका जो परिणामी होता है तो शून्य नहीं हो सकता कभी। ठीक है, उनका परिणामी, उनका दो वेक्टर हैं जिनका मान अलग है, अर्थात हमारा उनका परिणामी शून्य नहीं हो सकता है। नेक्स्ट देख लेते हैं, यहाँ पर दिया गया है आपको कि दो वेक्टर जिनका मान हमारा असमान है उनका परिणामी शून्य नहीं हो सकता, लेकिन दो समान वेक्टर का परिणामी शून्य हो सकता है। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं आसमान की है और यहाँ पर हमारा समान है, दोनों को आपको देख लेना है, ये दोनों वेक्टर हमारे विपरीत दिशा में हो तब। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि अदिश राशि कौन है, अदिश राशि कौन है। आप देख सकते हैं सभी क्वेश्चन इतनी बार पूछे गए हैं, इतनी बार पूछे गए हैं ना, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और इस सीरीज को आपको लगातार ही लगाना है। ठीक है, टाइम लगा निकाल कर आपको पूरे क्वेश्चन लगाना है। यहाँ पर अदिश राशि हमारा देख सकते हैं कि कौन है, तो अदिश राशि हमारी कौन सी हो जाएगी, तो सही जवाब होगा आपका फर्स्ट नंबर, अर्थात ऊर्जा। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा फर्स्ट नंबर सही है, अर्थात बल, आघूर्ण एवं संयोग संवेग सदिश तथा ऊर्जा अदिश राशि होती है, क्योंकि ऊर्जा में केवल परिमाण होता है, दिशा नहीं होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन समय की इकाई नहीं है, समय की इकाई नहीं है, तो भाई इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, तो इसका सही जवाब होगा आपका यहाँ पर फर्स्ट नंबर प्रकाश वर्ष। प्रकाश वर्ष हमारा दूरी का मात्रक होता है। ठीक है, प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक होता है, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक है और एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है नौ दशमलव चार छः इंटू दस की घाते पंद्रह मीटर होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि पाउंड को किलोग्राम में बदलने के लिए गुणा करना पड़ता है। अगर किसी पाउंड को किलोग्राम में बदलना है तो किसका गुणा करेंगे, तो वहाँ पर आप देख सकते हैं कि वहाँ पर आप गुणा किसका करेंगे, तो आपको ए नंबर होगा, अर्थात जीरो दशमलव चार पाँच तीन छः का गुणा आप करेंगे। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन अगला आ गया है कि निम्नलिखित में से किसका उपयोग ऊंचाई मापने के लिए होता है। ऊंचाई मापने के लिए किसका प्रयोग करते हैं भाई, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, तो इसका सही जवाब होगा आपका सी नंबर, अर्थात अल्टीमीटर का प्रयोग करते हैं। अल्टीमीटर का देखते हैं इससे जुड़े हुए क्वेश्चन हमारा क्या है, तो अल्टीमीटर का उपयोग ऊंचाई मापने के लिए किया जाता है। बैरोमीटर द्वारा वायु के दाब को मापा जाता है। हाइड्रोमीटर से द्रव के अपेक्षित घनत्व को मापते हैं तथा जबकि प्लेटिनीमीटर होता है, जो प्लानीमीटर होता है, उसे मानचित्र तथा मानचित्र पर जो क्षेत्रफल होता है उसका मापन किया जाता है। ठीक है, किसके द्वारा, प्लानीमीटर द्वारा मानचित्र पर क्षेत्रफल का यहाँ पर मापन किया जाता है।
अब यहाँ पर कुछ हमारे सवाल दिया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं कि क्या इसका सही जवाब होगा। तो यहाँ पर देखते हैं 10 किलोग्राम के एक पिंड को 30 मीटर की ऊंचाई पर ले जाकर फिर उसी स्थान पर लाया जाता है जहाँ से वह चला था, तो कार्य क्या होगा भाई? तो कार्य हमारा क्या हो जाएगा वहाँ पर? तो वो हमारा कार्य हो जाएगा भाई उसका जीरो हो जाएगा। क्या होगा? जीरो होगा, शून्य हो जाएगा। ठीक है, कितना हो जाएगा? शून्य हो जाएगा। आ, देखते हैं यहाँ पर सही क्या होगा, तो आपका शून्य हो जाएगा, क्योंकि विस्थापन क्या होता है भाई? शून्य हो जाए ना, वहाँ पर गया वापस फिर से आ गया, उसका विस्थापन क्या हो गया? शून्य हो गया। अर्थात पिंड द्वारा किया गया कार्य भी क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन हमारा अगला कह रहा है कि कार्य करने में मानव शरीर द्वारा प्रयुक्त ऊर्जा होती है। जो मनुष्य कार्य करता है तो उसके द्वारा मानव शरीर द्वारा ऊर्जा कौन सी ऊर्जा मुक्त होती है? तो वहाँ पर सही जवाब क्या होगा भाई? तो इसका सही जवाब होगा आपका कौन सा होगा? सी नंबर होगा, अर्थात हमारा रासायनिक ऊर्जा होती है। ठीक है, कौन सी ऊर्जा होती है? रासायनिक ऊर्जा होती है। अर्थात मानव शरीर द्वारा कार्य करने हेतु प्रयुक्त ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा होती है, जो कि कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन से प्राप्त होती है, जबकि इकाई ऊर्जा की मात्रा सबसे अधिक वसा द्वारा प्राप्त होती है। ठीक है, अर्थात जो हमारी प्रति इकाई देखा जाए तो हमारी सबसे ज़्यादा ऊर्जा होती है वसा द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि एक समान समतल आंगन पर सीधी रेखा में एक बक्से को खिसकाने के लिए घर्षण के विपरीत किए गए कार्य की मात्रा अधिकांशतः निर्भर करती है। तो किस पर निर्भर करती है भाई? यहाँ पर आप देख सकते हैं और इसका सही जवाब होगा आपका बी नंबर, बक्से को खिसकाने की दूरी पर निर्भर करता है। ठीक है, किस पर? बक्से की खिसकाने की दूरी पर निर्भर करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन हमारा अगला कह रहा है कि एक लड़के का भार 300 न्यूटन है और एक मकान की दूरी मंजिल जिसकी ऊंचाई 7 मीटर है तक चढ़ने के बाद वह वापस नीचे आ जाता है। तो वही हमारा देखो रिपीटेड क्वेश्चन नहीं है, थोड़े घुमा के दिया है, अर्थात इसका भी हमारा क्या हो जाएगा? शून्य हो जाएगा, क्योंकि उसका विस्थापन क्या हो गया भाई? शून्य हो गया है। काफ़ी अच्छे क्वेश्चन यहाँ पर दिए गए हैं और आप लोग परेशान मत होइए। अगर आप ALP की तैयारी करते हैं या आप इलाहाबाद हाई कोर्ट का फॉर्म डाले हैं, साथ में पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, तो आपको बेहतर तरीके से यहाँ पर आपकी तैयारी कराई जाती है, तो आप तैयारी कर सकते हैं, हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। एक ग्राम एक किलोग्राम मात्रा को 9.8 मीटर ऊंचाई तक उठाने में लगभग कितना कार्य किया जाएगा? तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा सही जवाब क्या होगा भाई। तो यहाँ पर सही जवाब आपका हो जाएगा कि आपका बी नंबर अर्थात हमारा 9.8, ठीक है, 9.8। तो क्यों होता है? तो हमारा डब्ल्यू बार पी अर्थात एम जी एच होता है, और वो आपको इसको सूत्र में रखना है और इसके बाद आपका निकल के आएगा अर्थात one kilogram into nine point eight metre per second square, तो हमारा क्या हो जाएगा 9.8 मीटर प्रति मीटर स्क्वायर, ठीक है, nine nine point eight square, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया है कि 20 किलोग्राम वस्तु को जमीन से एक मीटर ऊपर उठाया उठाए रखने में कितना कार्य होगा? तो भाई कितना कार्य होगा? तो वहाँ पर सही जवाब होगा आपका क्या हो जाएगा? जीरो। क्या हो जाएगा? जीरो। कैसे होगा तो देख लेते हैं कि किसी निश्चित वस्तु को निश्चित ऊंचाई पर उठाए रखने में कोई कार्य नहीं होगा, क्योंकि इस अवस्था में विस्थापन हमारा क्या होता है? शून्य होता है, अतः हमारा कोई कार्य भी नहीं होगा, अतः शून्य होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, शक्ति कहलाती है। शक्ति कहलाती है तो शक्ति क्या कहलाती है भाई? तो कार्य करने की दर क्या कहलाती है? हमारी शक्ति, सामर्थ्य या शक्ति कहलाती है। आपका ए नंबर सही हो जाएगा। आपका ए नंबर कार्य करने की दर हमारे होती है, शक्ति कहलाती है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते शक्ति बराबर कार्य बटे समय होता है। अश्व शक्ति किसका मात्रक है? तो अश्व शक्ति किसका मात्रक है भाई? तो अश्व शक्ति किसका मात्रक है? यहाँ पर सी नंबर होगा, शक्ति का मात्रक है, ठीक है। अश्व शक्ति हमारा किसका है? शक्ति का मात्रक है। और मशीनों की जो शक्ति होती है अर्थात सामर्थ्य होता है उसे अश्व शक्ति में मापते हैं, हार्स पावर में नापते हैं। और एक अश्व शक्ति बराबर सात सौ छियालीस वाट के होती है, ठीक है, सात सौ छियालीस। नेक्स्ट यहाँ पर दिया गया है कि साधारण मशीन की क्षमता सामान्यतः दर्शाई जाती है। तो साधारण मशीन की क्षमता दर्शाई जाती है सामान्यतः किस पर? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? तो इसका हमारा सही जवाब होगा भाई यहाँ अब होगा आपका सी नंबर किलो वाट में, ठीक है। साधारण मशीन की क्षमता किसमें मापते हैं? किलो वाट में करते हैं। देखो कोई मशीन प्रति सेकंड जितना लाभदायक कार्य करती है उसे उसकी शक्ति अर्थात कहते हैं, ठीक है, पावर कहते हैं। उसका मात्रक हमारा क्या होता है? एस आई मात्रक वाट होता है। पानी पर तैरती हुई वस्तु आभासी भार होती है। पानी पर तैरती हुई वस्तु का आभासी भार होता है। तो ये क्या होता है? तो पानी पर जैसे कोई वस्तु तैर रही है तो उसका आभासी भार शून्य होता है, ठीक है, शून्य होता है। कैसे देख लेते हैं कि पानी पर तैरती हुई वस्तु का आभासी भार शून्य होता है। संतुलित अवस्था में तैरने पर वस्तु द्वारा अपने भार के बराबर द्रव विस्थापित करती है, इस कारण ये हमारा क्या होता है? शून्य होता है, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन हमारा दिया है कि ठोस की शुद्धता किसके निर्धारण द्वारा प्राप्त की जाती है? तो ठोस की शुद्धता किसके द्वारा होती है? तो यहाँ पर गलनांक पर डिपेंड करता है। किस पर करता है भाई? तो अपन आपकी गलनांक पर डिपेंड करता है, अर्थात गलनांक बिंदु पर करता है। देखते हैं जुड़े हुए क्वेश्चन क्या हमारा है। तो किसी ठोस की शुद्धता उसकी गलनांक बिंदु द्वारा निर्धारित की जाती है। यदि किसी ठोस में कोई अशुद्धि विद्यमान है तो उसका गलनांक कम हो जाता है, ठीक है। अगर किसी में अशुद्धि मिला जाए तो उसका गलनांक हमारा क्या हो जाएगा? कम हो जाता है। जैसे बर्फ में आप नमक डाल देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब एक घन घनी बर्फकार जो कि दस टुकड़े घनों में बीच भिन्न भिन्न मतलब क्या है, छिन्न भिन्न हो जाते हैं, तब उनका तल क्षेत्र क्या हो जाएगा? तो भाई क्या बढ़ेगा या घटेगा? तो वहाँ पर देख सकते हैं क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं फिर से क्वेश्चन हमारा देखते हैं यहाँ पर इसका डिफाइन क्या किया है। तो जब एक घनी बर्फ के दस टुकड़े छोटे छोटे घनों में छिन्न भिन्न हो जाते हैं तब उनका तल क्षेत्र बढ़ जाएगा। चूंकि बर्फ का टूटना किसी दाब से संभव होगा, इसलिए टूटने के समय दाब के कारण कुछ बर्फ पिघल जाती है। बर्फ के प्रगलन के समय आयतन बढ़ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए आ गया है, कह रहा है थर्मस फ्लास्क में रखा गर्म द्रव किस प्रक्रिया से सुरक्षित रखने के कारण गर्म बना रहता है? अर्थात कहते हैं जो थर्मस होता है उसमें आपका जो भी खाना रखोगे बिल्कुल वैसे ही होता है। तो क्यों होता है? क्योंकि भाई उसमें क्या होता है, वहाँ पर होता है आपका डी नंबर, अर्थात यहाँ पर चालन भी क्रिया होती है, संवहन भी होती है, विकिरण भी होती है, और हमारी ये सभी अर्थात हमारा तेईस का सही क्या हो जाएगा, तेईस का आपका डी नंबर सही होगा, ये सभी, ठीक है।
तो ये हमारा रहा भाई आपका यहाँ पर तीस क्वेश्चन आपके लिए लाए थे। तो आपको कमेंट करके बताना है, यहाँ पर आपको कमेंट करके ये बताना है कि एक प्रकाश वर्ष बराबर कितना होता है, एक प्रकाश वर्ष बराबर कितना होती है, जिसको आपको किलोमीटर में बताना है, ठीक है। इसको आपको एक किलोमीटर में दर्शाना है। एलपी वाले के लिए क्वेश्चन हमारा ये है, एलपी वाले बच्चों के लिए क्वेश्चन हमारा ये है कि ताप युग्म का आधार अर्थात ताप युग्म जो होती है वो किस सिद्धांत पर कार्य करती है। ताप युग्म का जो आधार होता था सिद्धांत किस पर करती है। आपको ऑप्शन है सीबेक प्रभाव पर, टॉमसन प्रभाव पर, पेल्टियर प्रभाव पर, जूल प्रभाव पर। आपको कमेंट करके बताना है ताप युग्म का आधार निम्नलिखित किस पर हमारे सिद्धांत पर कार्य करती है, सीबेक प्रभाव पर, टॉमसन प्रभाव पर, पेल्टियर प्रभाव पर, जूल प्रभाव पर। आपको ये दो क्वेश्चनों के जवाब देना है और नेक्स्ट वीडियो हम लोग देखते हैं कि किन लोगों ने जवाब सही दिया है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। आप वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, साथ में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।